हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब बच्चों। आप सभी के इंतजार की घड़ी हो गई खत्म, क्योंकि आ चुका है कक्षा ग्यारहवीं का विषय geography का hundred percent original paper leak हो चुका है बच्चों, जहां पर आप इसका बारकोड स्कैनर पूरा मिला सकते हैं बच्चों। आपको मैं पूरा क्वेश्चन दिखा दूं, इस टाइप के क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम में देख लीजिए, आपके कल के एग्जाम में आने वाले हैं बच्चों। तो आज की इस वीडियो पे बच्चों मैं आपको पूरे सत्तर के नंबर के सत्तर क्वेश्चंस का पूरा हल भी कराने वाला हूं। आप देख लीजिए, इसका पूरा आंसर भी मैंने ढूंढ के ले आया है। बस आप सभी को करना क्या है, जल्दी से वीडियो को लाइक कर लेना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और अपने दोस्तों तक इस वीडियो को जल्दी जल्दी शेयर कर देना है, क्योंकि आज इस वीडियो को आप पूरा कंप्लीट देखने के बाद कल के एग्जाम में आप सत्तर में सत्तर लाने पे आपको कोई भी नहीं रोक सकता है। तो चलिए बच्चों वीडियो स्टार्ट करते हैं। और आप सभी को बता दें, यह पेपर है जो, यह जो वीडियो वाला पेपर है किसी भी वक्त डिलीट हो सकता है, तो इसलिए आपको सबसे पहले वीडियो को डाउनलोड कर लेना है। और बता दें, यह जो क्वेश्चन पेपर है हिंदी और इंग्लिश दोनों माध्यम के छात्रों के लिए यह पेपर होने वाला है। तो जल्दी से चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं बच्चों, ठीक है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको कुछ निर्देश दिया गया है। आपके पास टाइम है तो पढ़े, नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना, उतना कोई खास बात नहीं है इसको। तो पहला प्रश्न आता है बच्चों, सही विकल्प चुनकर लिखिए। पहला है, भूगोल का जनक किसे कहा जाता है? ऑप्शन है इरेटोस्थनीज, हिप्पोकर्स, हिकैटियस या अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट। तो आप सभी को जो इसका सही उत्तर लगाएंगे बच्चों, ऑप्शन नंबर आ इरेटोस्थनीज सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। अगला है, पृथ्वी की सबसे ऊपरी परत है, तो बताना है सियाल, सीमा, नीफे या क्रस्ट। तो आप सभी को इसका जो सही उत्तर लगाएंगे बच्चों, क्रस्ट इसका सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। अगला आता है, अधात्विक खनिज है, तांबा, सीसा, सल्फर, एल्युमिनियम। तो आप सभी को इसका सही उत्तर लगाएंगे सल्फर होगा, ठीक है। अगला है, ब्रह्मपुत्र नदी का उद्गम स्थल है। ऑप्शन है मानसरोवर झील, दूसरा है डल झील, तीसरा है नैनीताल झील, चौथा है राकस झील। तो आप सभी को जो इसका सही उत्तर लगाएंगे ऑप्शन नंबर क्या होगा बच्चों, आ मानसरोवर झील हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है, भारत के किस राज्य में उष्णकटिबंधीय कांटेदार वन पाए जाते हैं? ऑप्शन है तमिलनाडु, महाराष्ट्र, गुजरात या राजस्थान। तो जो आप इसका जो सही उत्तर लगाएंगे बच्चे, राजस्थान इसका सही उत्तर हो जाएगा, क्योंकि आप सभी को जानते हैं कि महाराष्ट्र में पानी की बहुत ही कम मात्रा है, जिसके कारण वहाँ के पेड़ों में, वहाँ के जंगलों में उष्णकटिबंधीय प्रकार के वन पाए जाते हैं। इसके बाद बच्चों जो इंग्लिश माध्यम के छात्र छात्रा हैं, यहाँ पर से इन सभी प्रश्नों का उत्तर प्रश्न टिक कर लेंगे और साथ में इसका आंसर भी टिक कर लेंगे, ठीक है। इसके बाद आता है बच्चों प्रश्न क्रमांक दो, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान में सही विकल्प चुनकर लिखिए। पहला है, भारत विश्व का बिंदी बिंदी बड़ा देश है, तो बताना है पहला, सातवां या पांचवा।
तो आप सभी को जो इसका सही उत्तर टिक लगाएंगे बच्चों, सातवां इसका सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। अगला है इकोलॉजी शब्द बिंदी बिंदी भाषा का है, तो बताना है ग्रीक, लैटिन या अंग्रेजी। तो आप बताओगे बच्चों किसका है? ग्रीक का है। किसका? ग्रीक का है। ओके, नेक्स्ट है जल की उपलब्धता के कारण पृथ्वी को बिंदी बिंदी कहा जाता है, लाल, हरा या नीला। तो आप सभी को इसका जो सही उत्तर टिक करेंगे बच्चों, नीला इसका सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। अगला है समताप मंडल में बिंदी बिंदी परत पाई जाती है, तो बताना है ओजोन, धूलकण या मिट्टी। तो आप बताओ बच्चों ओजोन परत पाई जाती है, ठीक है। अगला है आग्नेय लैटिन भाषा के बिंदी बिंदी शब्द से लिया गया है, ह्यूमस, इग्नस या बोसाल्ट। तो आप सभी को इसका जो सही उत्तर लगाएंगे ठीक बच्चों, इग्नास इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला है जोवियन ग्रहों की संख्या बिंदी बिंदी है, तो बताना है चार, पाँच या छः। तो आप सभी को इसका सही उत्तर टिक लगाएंगे बच्चों, प्रश्न क्रमांक इसका हो जाएगा चार। ये जोवियन ग्रहों की संख्या टोटल चार होती है बच्चों, और उन ग्रह का मैं आपको नाम बता देता हूँ, ये आपके बेसिक नॉलेज में काम आएगा। होता है बृहस्पति, शनि, यूरेनस और नेपच्यून होता है, ठीक है। इसके बाद बाद बच्चों जो इंग्लिश माध्यम के छात्र छात्राएं हैं यहाँ से इसका इसे नोट डाउन कर लेंगे और इसका टिक कर लेंगे, ठीक है। इसके बाद आता है बच्चों प्रश्न क्रमांक तीन, सही जोड़ी बनाकर लिखिए। ऑप्शन है आंतरिक ग्रह कौन सा है, तो आप में इसमें सही भी टिक करेंगे शुक्र होगा, ठीक है। दूसरा है नदी निक्षेपण क्या है, तो आप बताओगे बाढ़ का मैदान। क्या बच्चों? बाढ़ का मैदान है। थर्ड है उत्पादक क्या है, तो आप बताओगे उत्पादक हरे पेड़ पौधे का बच्चों हरे पेड़ पौधे हो जाएगा, ठीक है। अगला है पड़ोसी देश कौन सा है, तो आप बताओगे बच्चों पड़ोसी देश आपका कौन है, श्रीलंका है, ठीक है। नेक्स्ट है लूनी नदी, तो आप बताओ कि लूनी नदी कहाँ है, तो आप बता दो कि लूनी नदी का बच्चों राजस्थान में है, ठीक है। इस प्रकार से आपके सही जोड़े हुए कंप्लीट। जो इंग्लिश माध्यम के छात्र हैं यहाँ से इसे नोट डाउन कर लेंगे, ठीक है। इसके बाद आता है बच्चों आपका सत असत, मैंने टिक करके ऑलरेडी रखा है यहाँ पर। पहला है वन नीति का उद्देश्य देश के 33% भाग पर वन लगाना है, तो आप लगा दो इसका उत्तर सत्य। अगला है प्रोजेक्ट टाइगर योजना 1973 में चलाई जा रही है, तो आप बताओगे इसका उत्तर सत्य है। नेक्स्ट है करेबा भू आकृति कश्मीर हिमालय में स्थित है, तो आप बताओगे सत्य। नेक्स्ट है सुभेद प्रजातियों को संरक्षण की आवश्यकता नहीं है, तो आप बताओगे असत्य, बल्कि उनको आवश्यकता है।
अगला है, सागरीय जल में लवणता का मुख्य स्रोत हिम नदी है, तो आप बताओगे असत्य, हिम नदी नहीं है बल्कि कुछ और है। अगला है, कोहरा एक प्रकार का छोटा बादल है, तो आप बताओगे जी हाँ बच्चों, कोहरा एक प्रकार का छोटा बादल, आप लगा दो इसको उत्तर सत्य, ठीक है। इसके बाद जो इंग्लिश माध्यम के छात्र छात्रा यहाँ से इसे नोट डाउन कर लेंगे ट्रू और फॉल्स को, ठीक है ना। उत्तर भी आपका वही बच्चों सेम होने वाला है, ठीक है। नेक्स्ट बच्चों प्रश्न क्रमांक पांच, एक वाक्य में उत्तर लिखिए। पहला है, प्रकाश वर्ष किसका मात्रक है? तो पहले बता दें हम आपको, पहले इसका क्वेश्चंस का पहले पूरा क्वेश्चंस को समझाएंगे और फिर इसका हम लास्ट में इसका आंसर भी आपको कॉपी में लिखित रूप में दिखा देंगे, ठीक है ना। तो बताना कि प्रकाश वर्ष किसका मात्रक है, तो आप सभी को उत्तर लगाएंगे इसका, प्रकाश वर्ष दूरी का मात्रक है, ठीक है। अगला है, कपासी मिट्टी किसे कहा जाता है? तो आप बताओ बच्चों, कपासी मिट्टी काली मिट्टी को कहा जाता है, ठीक है। अगला है, पार्थिव ग्रहों का निर्माण किन तत्वों से हुआ? तो आप बताओगे बच्चों, जो पार्थिव ग्रहों का निर्माण एल्युमिनियम, मैग्नीशियम, चट्टान और और अन्य प्रकार के सामान्य खनिजों से हुआ है। अगला है, उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन क्षेत्रों में वार्षिक वर्षा कितनी सेंटीमीटर होनी चाहिए? तो आप बताओगे जो वार्षिक वर्षा होती है वहाँ 175 सेंटीमीटर से 200 सेंटीमीटर तक होती है। अगला है, श्रीलंका भारत के से किस जल संधि द्वारा अलग होता है? तो आप बताओगे जो श्रीलंका है भारत से पाक जल संधि द्वारा अलग होता है, ठीक है। अगला छठवां है, भूगोल में तापमान, वर्षा, आर्द्रता आदि का ध्यान किस शाखा के अंतर्गत किया जाता है? तो आप सभी कोई बच्चों इसका जो सही उत्तर लिखेंगे जलवायु विज्ञान। क्या लिखेंगे? जलवायु विज्ञान लिखेंगे, ठीक है। इसके बाद जो इंग्लिश माध्यम के छात्र छात्राएं हैं इसका उत्तर लिख लेंगे, सेम उत्तर होने वाला है, ठीक है। यदि आपको किसी प्रकार की कोई भी डाउट होती है ट्रांसलेट में तो आप हमें कमेंट कर दीजिए, हम उसका आपको सही उत्तर बता देंगे उसमें भी, ठीक है। ठीक है बच्चों, इसके बाद हम चलिए चलते हैं प्रश्न क्रमांक छह से, ठीक है। छह से सात से आठ से बता दें बच्चों, पहले हम इन सभी क्वेश्चंस को आपको समझाएंगे, इसलिए क्योंकि जो set A, set B, set D और सेट सी के जो क्वेश्चन पेपर है उनमें जो क्वेश्चन है सभी क्वेश्चंस आगे पीछे हैं, ठीक है। तो इसीलिए पहले क्वेश्चंस को हम समझा दें आपको, फिर लास्ट में हम आपको इसका आंसर भी बता देंगे, तो आप खटाखट वहां से कॉपी पे नोट डाउन कर लीजिएगा। और पीडीएफ तो आपको मिलने ही वाला है, तो आप पीडीएफ से इसे भी नोट कर लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए छठवां है, भौतिक भूगोल की कोई चार विशाखाओं का नाम लिखिए।
इसके लिए आपको दो नंबर मिलने वाले हैं बच्चों, ठीक है। यहाँ पर आपको जो भौतिक भूगोल है ना, उनकी शाखाओं के चार विशेषताएं नहीं, यहाँ पर बच्चे गलती करेंगे, विशेषताओं को नहीं, आपको चार शाखाओं का उनका नाम लिखना है, ठीक है। अथवा में पूछा गया है भूगोल के इतिहास से संबंध स्पष्ट लिखिए। मतलब बच्चों यहाँ पर आपको भूगोल का इतिहास लिख देना है कि भूगोल होता क्या है, कौन इसका आविष्कारक है, भूगोल किस शब्द से उत्पत्ति हुई, सब बता देना आपको, ठीक है। इसके बाद आता है प्रश्न क्रमांक सात, ओस क्या है। देखो ठंडी के समय आपने देखा होगा कि ओस की बूंदें, पानी की बूंदें होती छोटी छोटी जो घासों में जम जाती है। यदि आपने कभी सुबह घूमा होगा तो अक्सर इन्हें देखा होगा घास पे, ठीक है, उसी को ओस कहते हैं, ठीक है। जो दो नंबर का ये होने वाला है बच्चों, ठीक है। अथवे में है वायुमंडल के संगठक तत्वों को लिखिए। आपको बताना है कि जो वायुमंडल होती है उसमें जो संगठक तत्व होते हैं उनका नाम आपको बता देना है, ठीक है। इसके बाद आता है प्रश्न क्रमांक आठ, जैव विविधता से क्या आशय है, ठीक है, किससे जैव विविधता यहाँ पर आपसे पूछा है, ठीक है। आपको यहाँ इसके लिए भी दो नंबर मिलने वाले हैं। अथवा दुर्लभ प्रजातियों से क्या आशय है, क्या बता रहा बच्चों कि दुर्लभ प्रजातियां किसे कहते हैं, ठीक है, उसका आपको बताना है। इसके बाद प्रश्न क्रमांक नौ, भारत को उपमहाद्वीप क्यों कहा जाता है। बताना है कि जो भारत है उसे उपमहाद्वीप क्यों कहा जाता है, इसके लिए आपको दो नंबर मिलने वाले हैं। अथवा अक्षांश रेखाओं की कोई दो विशेषता लिखिए। क्या बच्चों, अक्षांश रेखाओं की यहाँ पर आपको दो विशेषताओं को लिखना होगा। प्रश्न क्रमांक दसवां है बच्चों, अपवाह से आप क्या समझते हैं, ठीक है, इसके लिए आपको दो नंबर मिलने वाले हैं यहाँ पर। अथवा में पूछा गया पंचनद की प्रमुख नदियों के नाम लिखिए। क्या बच्चों, आपको पंचनद में जो प्रमुख नदियां उनके नाम को लिखना है यहाँ पर। इसके बाद आता है प्रश्न क्रमांक ग्यारह, डेल्टा किसे कहते हैं। यहाँ पर आपको इसके लिए दो नंबर मिलने वाले कि डेल्टा किसे कहते हैं। अथवा अरब सागर में गिरने वाली चार प्रमुख नदियों का नाम लिखना है। किसका बच्चों, यहाँ पर आपको नदियों का नाम लिखना है, लेकिन उन नदियों का नाम लिखना है जो अरब सागर में गिरती हैं। इसके बाद आता है प्रश्न क्रमांक बारह, मृदा अपरदन के कोई दो कारण लिखिए, ठीक है। यहाँ पर इसका नंबर आपको दो नंबर मिलने वाले हैं। मतलब मिट्टी का कटाव क्यों होता है, किन कारणों से होता है जो मिट्टी का कटाव होता है, तो आपको बताना है कि पेड़ों को नहीं लगाने के कारण ही वहाँ पर मिट्टी का कटाव होता है, क्योंकि उनमें बंद, उनमें जो अणु की, अणुओं की बंधता होती है वो कमज़ोर हो जाती है, ठीक है। अथवा सामाजिक वानिकी क्या है, आपको सामाजिक वानिकी के बारे में बताना है यहाँ पर। इसके बाद आता है प्रश्न क्रमांक तेरह, सुनामी क्या है। देखिए सुनामी तो आप सभी को लगा दोगे कि ऊंची ऊंची लहरों वाले उठने के कारण सुनामी, ठीक है। अथवा बाढ़ नियंत्रण के दो उपाय लिखिए।
यहाँ पर आपको बताना है कि बाढ़ नियंत्रण, जैसे बाढ़ कहीं बहुत ज़्यादा आती है तो वहाँ पर उसको नियंत्रित करने के लिए ऐसे क्या उपाय करने चाहिए, वहाँ पर आपको ये बताने हैं। इसके बाद आता है बच्चों आपका पृथ्वी के ऊष्मा बजट को समझाइए। यहाँ पर से आपके सभी प्रश्न तीन तीन नंबर के होने वाले हैं बच्चों, देख लीजिए, ठीक है ना। यहाँ पर आपको बताना है कि पृथ्वी में जो ऊष्मा बजट को आपको बताना है, अथवे में वायुमंडल के संघटक तत्वों के नाम लिखिए। देखिए जो वायुमंडल में जो जो तत्व मिले रहते हैं, जैसे सोडियम हो गया, ठीक है ना, और नाइट्रोजन ऑक्साइड हो गया, ये सब मिले रहते हैं ना, ठीक है, तो उनके संघटक तत्वों के आपको यहाँ पर नाम बताना है। इसके बाद आता है प्रश्न क्रमांक पंद्रह, अटलांटिक महासागर की किन्हीं तीन धाराओं का वर्णन कीजिए, ठीक है, अथवा जल चक्र का सचित्र वर्णन कीजिए। यहाँ पर देख लीजिए आपको तीन नंबर मिलने वाले हैं इसके लिए। तो यहाँ पर आपको बताना है कि अटलांटिक महासागर की तीन धाराओं का नाम लिखना है, ठीक है ना, ये सब कर लेंगे आप। इसके बाद आता है प्रश्न क्रमांक सोलह, प्रायद्वीपीय पठार की नदियों व हिमालय पर्वत श्रेणी की नदियों में अंतर लिखिए। क्या करना बच्चों, आपको प्रायद्वीपीय पठार की नदियों और हिमालय पर्वत की नदियों पे आपको क्या लिखना है, अंतर लिखना है। देखिए यहाँ पर आपको अंतर जो है ना, टोटल तीन अंतर लिखने, कितने बच्चों, टोटल तीन अंतर यहाँ पर आपको लिखने होंगे इसके लिए, ठीक है। अथवा पूछा गया है गंगा नदी अपवाह तंत्र की तीन प्रमुख नदियों का वर्णन कीजिए। किसका, गंगा नदी जो अपवाह तंत्र है, इनकी तीन प्रमुख नदियों का आपका वर्णन करना है। इसके बाद आता है प्रश्न क्रमांक सत्रह, भूकंप क्या है, भूकंप आने के दो कोई कारण लिखिए, अथवा भूस्खलन क्या है, इसके दो दुष्परिणाम लिखिए। तो आपको बता दें बच्चों, यहाँ पर आपको पहले लिखना है क्या, भूकंप, देखो पहले तो भूकंप का परिभाषा दे दोगे और यहाँ पर बताना है कि क्या कारण है कि भूकंप आता है, वो दो रीजन लिख दोगे। तो इस तरह में आपको यहाँ पर तीन नंबर मिल जाएंगे, ठीक है। भूस्खलन में बताना है मिट्टी का कटाव कैसे के कारण होता है, क्या दुष्परिणाम होता है, बता देना आप, ठीक है। इसके बाद प्रश्न क्रमांक अठारह, भूमंडल ब्रह्मांड उत्पत्ति संबंधित बिग बैंग सिद्धांत की व्याख्या कीजिए। यहाँ पर बच्चों आपको बिग बैंग जो सिद्धांत आपके पाठ्य पुस्तक में दिए गए हैं उसके बारे में आपको बताना है, अथवा पृथ्वी की आंतरिक संरचना का सचित्र वर्णन कीजिए। किसका बच्चों, जो पृथ्वी की आंतरिक संरचना होती है उसका बारे में आपको वर्णन करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इन प्रश्नों के लिए यहाँ पर आपको चार नंबर मिलने वाले, कितने, चार नंबर मिलने वाले हैं, ठीक है। इसके अलावा प्रश्न क्रमांक उन्नीस, सेल किसे कहते हैं, सेलों के प्रकारों का उदाहरण सहित व्याख्या कीजिए, ठीक है ना, किसका उदाहरण सहित व्याख्या करना है, सेलो किसे कहते हैं उनका उदाहरण का व्याख्या करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके लिए आपको पांच नंबर मिलने वाला है बच्चों। इसके बाद अथवा पूछा गया नदी अपवर्तन से निर्मित स्थल कृतियों का सचित्र वर्णन कीजिए। क्या बताना है आपको, जो नदी अपवर्तन होती हैं, ठीक है, उनमें इस जो स्थल कृतियों का निर्माण होता है उनका आपको सचित्र वर्णन करना है, ठीक है।
इसके बाद बच्चों आता है प्रश्न क्रमांक 20, जो आपके पाठ्य पुस्तक मतलब आपके इस क्वेश्चन पेपर का लास्ट क्वेश्चन पेपर होने वाला है। ठीक है, तो देखिए, तो क्वेश्चन नंबर 20 प्रश्न पूछा गया है, भारत के सीमाकार मानचित्रों के में निम्नलिखित को प्रदर्शित कीजिए। देखिए, आपको जब पेपर दिया जाएगा ना, तो आपको एक मानचित्र वाला पेपर दिया जाएगा, एक ए फोर साइज का पेपर दिया जाएगा जिसमें आपका नक्शा बना होगा। उस बने बनाए नक्शे में आपको लक्षद्वीप समूह, सुंदरबन डेल्टा, नर्मदा नदी, बॉम्बे हाई और कान्हा किसली को प्रदर्शित कर देना है। यदि आपसे ये नहीं बनता तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, आप इसका अथवा जो दिया गया भारत के इसका यहाँ पर गंगा नदी, खब्बात की खाड़ी, काली मिट्टी का क्षेत्र, हीरा उत्पादक क्षेत्र और छोटा नागपुर का जो पठार है आप देख सकते हो, इन्हें आपको प्रदर्शित कर देना है बच्चों। ठीक है ना, जो इंग्लिश माध्यम के छात्र छात्राएं यहाँ से इसे नोटिस कर नोट कर लेंगे। तो इस प्रकार से बच्चों आपने देखा, मैंने आपको जितने क्वेश्चंस कराए थे उन सभी क्वेश्चंस का मैंने इधर तक के सभी क्वेश्चंस का आपको पूरा फुल टू फुल सोल्यूशन करा दिया। बट जो क्वेश्चन इधर से है इन सभी क्वेश्चंस के लिए मैंने एक नए वीडियो अपलोड किए जहां पर मैंने इन सभी क्वेश्चंस का पूरा फुल टू फुल आंसर बताया है। तो आपको जो क्या करना है, इसके बाद एक नेक्स्ट वीडियो अपलोड होगी जहां पर आपको इसका पूरा का पूरा उत्तर मिलने वाला है। तो आपको करना क्या है छात्रों, जल्दी से वीडियो को लाइक कर लेना है, चैनल को सब्सक्राइब करके जो लाल कलर का घंटी का आइकन होगा ना उसे ऑन जरूर कर लीजिएगा, ताकि इसके आंसर शीट की वीडियो जैसे ही अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल में सबसे पहले जाए और आप अपने एग्जाम की तैयारी बहुत ही अच्छे तरीके से कर सकें। और इस वीडियो को अपने दोस्तों तक शेयर जरूर करिएगा बच्चों, क्योंकि अभी तो मैं आपको सेट ए का क्वेश्चन पेपर लेकर आया हूं, इसके बाद मैं आपको सेट बी का, सेट सी का एंड सेट डी का लगातार चारों सेट का क्वेश्चन पेपर देने वाला हूं। तो आप बता दें बच्चे, तो जल्दी से शेयर जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। और ये वीडियो किसी वक्त डिलीट हो सकता है, तो प्लीज़ जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए और डाउनलोड जरूर कर लीजिएगा और अपने सहपाठियों को शेयर कर दीजिएगा, ठीक है दोस्तों। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।